Bollywood एक्टर Akshay Kumar इन दिनों अलग अलग बातों को लेकर चर्चा में बने हुए हैं। एक्टर का अभी हाल ही में एक वीडियो सामने आया था, जिसमें वो पान मसाला का ऐड कर रहे हैं। इसको लेकर एक्टर को खूब ट्रोल किया गया, जिसके बाद Akshay Kumar ने अपनी सफाई पेश की। इस वीडियो के अलावा Akshay Kumar अपनी फिल्म Mission Raniganj को लेकर काफ़ी सुर्खियों में हैं। Akshay Kumar की ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अब तक कमाल नहीं दिखा पाई। अब इस फिल्म की कमाई को लेकर Akshay Kumar ने पहली बार चुप्पी तोड़ी है। Mission Raniganj बॉक्स ऑफिस अब तक ज़्यादा कमाई नहीं कर पाई। Akshay Kumar की फिल्म Mission Raniganj भी फ्लॉप मानी जा रही है। इन सब के बीच Akshay Kumar ने Mission Raniganj को लेकर एक इंटरव्यू में अपनी बात रखी है। Akshay Kumar ने टाइम्स now Navbharat को दिए इंटरव्यू के दौरान फिल्म की कमाई को लेकर बात की है। Akshay Kumar ने कहा कि इस फिल्म की जितनी कमाई होनी चाहिए थी उतनी नहीं हो पाई। मैं जानता हूं फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई। इसके आगे Akshay Kumar ने कहा कि मैं ये बताना चाहता हूं कि मैंने अभी तक लगभग 150 फिल्में की है। Mission Raniganj में बेस्ट फिल्मों में से एक है। जानकारी के लिए बता दें कि Akshay Kumar और परिणीति चोपड़ा की फिल्म Mission Raniganj अब तक बॉक्स ऑफिस पर महज 15 करोड़ रुपए ही कमा पाई है। Akshay Kumar की Mission Raniganj वही फिल्म नहीं है जो फ्लॉप हुई है। सेल्फी से लेकर रक्षाबंधन का तक नाम इस लिस्ट में शामिल हैं। साल 2022 से लेकर अभी तक Akshay Kumar की ओएमजी दो ही बस ठीक ठाक कमाई कर पाए हैं। इसके अलावा उनकी सभी फिल्मों का बॉक्स ऑफिस पर बुरा हाल रहा है। अब देखना होगा Akshay Kumar अपनी अपकमिंग फिल्मों से बॉक्स ऑफिस पर वापसी कर पाते हैं या नहीं। Akshay Kumar और परिणीति चोपड़ा की फिल्म Mission Raniganj को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट करके हमें जरूर बताएं।